Edulearningpoint, a way to success. Edulearningpoint में सभी बच्चों का स्वागत है। आइए बच्चे, आज हम Kaidi Aur Kokila भाग 2 का अध्ययन करेंगे। कविता है हमारी, काली तू रजनी भी काली, शासन की करनी भी काली, काली लहर कल्पना काली, मेरी काल कोठरी काली, टोपी काली कमली काली, मेरी लोह श्रृंखला काली, पहरे की हंकरती की ब्याली, तिस पर है गाली ए आली। इसमें कवि कहता है कि हे कोयल, तेरा रंग भी काला है और ये रात भी काली है। और अंग्रेजी शासन जो ये स्वाधीनता प्रेमियों पर अत्याचार कर रहा है, तो इसकी जो करतूत हैं ये भी काली हैं। कवि कहता है कि शासन तंत्र के इस रवैये से जेल के अंदर चलने वाली जो हवा है वो भी काली हो गई है। जो कैदियों पर अत्याचार किया जा रहा है, उन पर जासूसी की जा रही है कि वो कोई विद्रोह की भावना उनके मन में है तो नहीं। उनके मन, इससे कैदियों के मन में भी निराशा भर आने से उनकी जो कल्पना है वो भी काली हो गई है। इसमें कवि कहता है कि जो मेरी जो काल कोठरी है, जो जेल है, उसका जो रंग है वो भी काला है, मेरी टोपी का रंग भी काला है, और जो कमली होता है बेटा, जो कैदी कंबल ओढ़ता है, उसका रंग भी काला है, मेरी लोह श्रृंखला काली। तो कैदी की जो कारागार है, उस कारागार में जो लोहे की सलाखें हैं उनका रंग भी क्या है, काला है। पहरे की हंकरती की ब्याली, तिस पर है गाली ए आली। और इतनी ज़्यादा परेशानियां सहन करने के बाद भी हमारे ऊपर जो नज़र रखने वाले पहरेदार हैं वो हुंकार भरते हैं, तरह तरह की यातनाएं देते हैं और उनकी गालियां भी यहाँ पर कवि को सुननी पड़ती हैं। तो यहाँ पर उन्होंने अपने जो कारागार जीवन पर जो अत्याचार हुए हैं उनका वर्णन किया हुआ है कि उनके मन में जो शासन के कारण निराशा भर आई है। आइए, इस काले संकट सागर पर मरने की मदमाती, कोकिल बोलो तो अपने चमकीले गीतों को क्यों कर हो तैराती, कोकिल बोलो तो। इसमें कवि को यह समझ नहीं आ रहा है कि कोयल स्वतंत्र होने के बाद भी इस अंधेरी काली रात में कारागार के ऊपर मंडराकर अपनी मधुर आवाज़ में गीत क्यों गा रही है।
क्या इन परेशानियों के बीच आकर तुमने मरने की ठान ली है? कैदी कोयल से पूछता है कि हे कोयल, क्या तुमने विपरीत परिस्थितियों में भी देशवासियों के मन में स्वाधीनता का भाव जगाने की ठान ली है, जो इस तरह के मधुर गीत गा रही हो? आइए बच्चे, तुझे मिली हरियाली डाली, मुझे नसीब कोठरी काली, तेरा नभ भर में संचार, मेरा दस फुट का संसार, तेरे गीत कहावे वाह, रोना भी मुझे गुनाह, देख विषमता तेरी मेरी, बजा रही तिस पर रणभेरी। इसमें कवि कहता है कि हे कोयल, तेरे जीवन में खुशियों का संचार है, तुझे मिली हरियाली डाली, तेरे जीवन में खुशियों का संसार है, तुम कहीं भी घूम फिर सकती हो। मुझे नसीब कोठरी काली, और मेरे भाग्य में सिर्फ ये जेल की काली कोठरी है। तेरा नभ भर में संचार, मेरा दस फुट का संसार। तुम खुले आसमान में उड़ान भर सकती हो और मेरा जीवन इस दस फुट की कोठरी में सिमट कर रह गया है। तेरे गीत कहावे वाह, रोना भी मुझे गुनाह। तुम्हारी आवाज़ इतनी मधुर है कि जो भी इसे सुनता है आनंदित होते हुए वाह वाह करता है, और मेरे ऊपर जेल की काली कोठरी में तरह तरह के अत्याचार किए जाते हैं और रोने भी नहीं दिया जाता। देख विषमता तेरी मेरी, बजा रही तिस पर रणभेरी। तुम अपनी और मेरी परिस्थितियों को देख और समझ, इसमें कितना अंतर है, फिर भी तुम हमारे मन को उद्वेलित करने के लिए विद्रोह का बिगुल बजा रही हो। हमें इन गुलामी की जंजीरों को तोड़कर स्वाधीनता प्राप्त करने के लिए प्रेरित कर रही हो। इस हंकृति पर अप-, अपनी कृति से और कहो क्या कर दूं कोकिल बोलो तो, मोहन के व्रत पर प्राणों का आसव किसमें भर दूं कोकिल बोलो तो। इसमें कवि स्वाधीनता संग्राम का वर्णन करते हुए कहता है कि हे कोयल, तुम्हारे इस आह्वान पर अपनी रचनाओं से देश प्रेम की ऐसी कौन सी रचना लिख दूं जिससे देशवासियों के मन में स्वाधीनता की अलख है, स्वतंत्रता का जो भाव है वो जग सके। हमारे जो राष्ट्रपिता मोहन है बच्चे, यहाँ पर मोहनदास करमचंद गांधी, हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अंग्रेजी शासन की गुलामी से मुक्ति दिलाने के लिए जो स्वतंत्रता संग्राम की जो अलख जगाई है, क्या मैं उसमें अपना सब कुछ न्योछावर कर दूं? हे कोयल, तुम मुझे बताओ कि मैं इसमें क्या योगदान दे सकता हूँ। तो बच्चे, ये थी हमारी कविता कैदी और कोकिला।
आशा है आप सभी को पसंद आई होगी और इसे ज़्यादा से ज़्यादा बेटा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें।